हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होगे, बढ़िया होगे। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि किसी भी software को सीखने के बाद जॉब्स को कैसे फाइंड करें एंड इंटरव्यूज़ को कैसे क्रैक करें। ओके, सो ये काफ़ी बड़ा I think doubt होता है सबके मन में कि मतलब आखिर कैसे आ, कुछ लोग इंटरव्यूज़ को क्रैक कर लेते हैं एंड कैसे कुछ लोग ईजिली जॉब फाइंड भी कर लेते हैं। तो दोस्तों इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहली चीज़ तो मेक श्योर करें कि जिस भी आप इंस्टीट्यूट से ट्रेनिंग ले रहे हो तो Training institute की ही नहीं आपकी भी ट्रेनिंग कंप्लीट हुई हो। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, बहुत लोग क्या होता है थ्री मंथ्स का ट्रेनिंग है तो ट्रेनिंग कंप्लीट हो गया तो सीधा जॉब को अप्लाई करना स्टार्ट कर देते हैं एंड फिर इंटरव्यूज़ देते हैं और मे बी क्रैक नहीं होते। बट दोस्तों जब आप ट्रेनिंग ले रहे हो तो आपको मेक श्योर करना है जो भी आपने ट्रेनिंग में सीखा है उसका लॉजिक आपको क्लियर हो। ओके, आप जो भी कोड लिख रहे हो या जो भी कर रहे हो आपको पता होना चाहिए। Because यहाँ पे क्या होता है कि कॉलेज लाइफ में जैसे ठीक है पास होने के लिए पढ़ते, इंटरव्यूज़ में जब यहाँ पे आप कोचिंग से सीखते हो ना, अगर यहाँ पे आपने उस मेंटेलिटी से सीखा है तो मतलब बहुत दिक्कत होने वाली है इंटरव्यूज़ में, टू बी ट्रू। तो अच्छे से सीखो, आपको तीन महीने या चार महीने जितने भी टाइम का आपका ट्रेनिंग पीरियड होता है आपको पूरा सीखने का टाइम होता है। जो भी डाउट हो हर चीज़ को पूछो, हर चीज़ को समझो, हर चीज़ को सेम डे क्लियर कर दो, उसको नेक्स्ट डे पे डालो ही ना मोस्ट प्रोबेबली। और मोस्ट प्रोबेबली अगर आपका कुछ क्यू एन ए सेशन होता हो तो एटलीस्ट विद इन वीक समझो कि जो भी डाउट्स है तो विद इन वीक आप एटलीस्ट क्लियर ही कर लो, उसको नेक्स्ट वीक तक तो किसी भी केस में नहीं डालना है। तो आपको पूरा प्रिपेयर होना चाहिए। इंटरव्यूज़ देने से पहले आपको मेक श्योर करना चाहिए कि आपने प्रैक्टिस बहुत अच्छे से की है। दोस्तों हमेशा ये ज़रूरी नहीं कि आपको हंड्रेड परसेंट आना चाहिए उस software का, आप, आपको अगर सिक्सटी परसेंट भी आता है तो वो इनफ है। क्योंकि इंटरव्यूअर क्या होता है, इंटरव्यूअर इंटरव्यू में ये नहीं देखता कि आपको सब कुछ आता है, वो ये देखते हैं कि आपका लॉजिक क्लियर है कि नहीं, आपने जितना भी मेंशन किया है, ओके, जो भी आपसे पूछ रहे हैं वो चीज़ अच्छे से आती है कि नहीं। Because they know as a fresher ज़रूरी नहीं है कि आपको सब कुछ आएगा, बट जो भी चीज़ वो आपसे पूछ रहा है एटलीस्ट उनमें से कुछ चीज़ें आपका मतलब प्रॉपर होनी चाहिए, लॉजिक क्लियर होनी चाहिए। उनको लगना चाहिए कि अगर इसने ये चीज़ अच्छे से समझी है it means बाकी चीज़ें भी आगे अच्छे से समझ जाएगा। क्योंकि टू बी ट्रू सारी कंपनीज ट्रेनिंग देती हैं थ्री या सिक्स मंथ्स की, ठीक है। तो अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से प्रिपरेशन करना है, पहला पॉइंट ये है। एंड अब कमिंग टू सेकेंड पॉइंट, ठीक है, कि आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर ली, उसके बाद क्या करें। तो दोस्तों अपने कनेक्शंस बढ़ाएं। समझो कि आपने सैस की तैयारी की या सैप की तैयारी की, तो देख आपके जो कनेक्शंस हैं उनमें कोई काम करता है सैस सैप या उस जॉब रोल पे जिस भी जिस भी चीज़ की आपने ट्रेनिंग ली हो, अगर कोई काम करता है तो उनसे कनेक्ट करो, उनसे जानने की कोशिश करो कि fresher के लिए इंटरव्यूज़ कैसे होते हैं, क्या उनके कंपनीज़ में fresher को लेते हैं कि नहीं, अगर लेते हैं तो कैसा होता है इंटरव्यू, ओके, कौन सी चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देना होता है।
एंड अगर इंटरव्यूज़ होते हैं तो क्या वो आपको रेफ़र कर सकते हैं कि नहीं। ये सब चीज़ें आपको कनेक्शन बना बना के उनसे कनेक्ट करके उनसे ये जानना है। ओके, एंड आपके मन में ये भी डाउट होगा कि सर मैं इस फील्ड से बिलोंग नहीं करता, ना मैं उसका स्टूडेंट हूँ और मेरे कनेक्शन में भी कोई ऐसा फ्रेंड नहीं है जो उस प्रॉपर की मैं ट्रेनिंग ले रहा हूँ। उस केस में क्या कर सकते हो आप, सिंपली लिंक्डइन पे जाके अपना प्रोफाइल बनाओ, ठीक है। एंड समझो अगर आप जावा का जॉब रोल ढूंढ रहे हो तो ऐसा लिखो वहाँ पे सर्च में जावा डेवलपर, बहुत सारे जावा डेवलपर मिल जाएंगे। Daily at least five ten Java developer को कनेक्ट करो, उनसे बात करो, उनसे जानो कि कैसे काम होता है, बिकॉज मे बी वो फाइव टेन ईयर्स से काम कर रहे हैं। उनसे ये भी जानने की कोशिश करो फ्रेशर्स को कौन सी चीज़ है जो मस्ट आनी ही चाहिए, ठीक है। अभी हर जॉब रोल पे डिपेंड करती है, अलग-अलग होती है, बिकॉज हर प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग तो समझो ऑलमोस्ट सेम होती है सबकी, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं होती, कुछ चीज़ें ऑलमोस्ट सेम होती है, एकदम सिमिलर नहीं बट कुछ पार्ट सेम होते हैं, बट कुछ लॉजिक्स होते हैं, ओके, जो हर सॉफ्टवेयर के अलग होते हैं और हर इंडस्ट्री की अलग-अलग टर्मिनोलॉजीज होती हैं। तो एक्सपीरियंस से कनेक्ट करो, उनसे जानो। And coming to certification part, certification ज़रूरी होता है। तो दोस्तों Certification ज़रूरी नहीं होता, it's all about the logic. आप कितने अच्छे से वो सॉफ्टवेयर को सीखा है, कितने अच्छे से जानते हो, क्योंकि मेरे खुद के पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है एंड मेरे दो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए, उनके पास भी कोई सर्टिफिकेट नहीं है। सो आई बिलीव सर्टिफिकेट की ज़रूरत तब पड़ती है जब आपको समझो दो केस में, या तो आपको इंटरव्यू का मौका ही नहीं मिल रहा, जिस सॉफ्टवेयर पे आप सीख रहे हो उस इंडस्ट्री में उस सॉफ्टवेयर पे सिर्फ सर्टिफिकेट वाले को एंट्री दे रहे हैं, उस केस में ज़रूरत पड़ेगी। या तो आपसे इंटरव्यू क्रैक नहीं हो रहा है, आपकी प्रैक्टिस अच्छे से नहीं हुई, तो तब आपको सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि आप शो कर सको और आप जब Certification का एग्ज़ाम दोगे तो एक तरह की आपकी और प्रैक्टिस हो जाएगी। इन शॉर्ट में कहूँ तो सबसे ज़्यादा तो आपको प्रैक्टिस पे ध्यान देनी है, आपको अलग-अलग लॉजिक से सॉल्व करना है। वीडियो के लास्ट में एक सबसे बड़ी चीज़ पे हम फोकस कर लेते हैं, that is your communication, that is your behaviour. So दोस्तों, हाँ, देखो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, IT industry में क्या होता है कि मोस्टली वो जिसको भी हायर करते हैं उनको थ्री या सिक्स मंथ्स की ट्रेनिंग देते हैं, ठीक है। लाइक आपको मेक श्योर करना है, आप कोई भी चीज़ बोलते हैं इंटरव्यू में, मतलब वो अच्छे से बोलते हैं, उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ना हो, और जो आपका कम्युनिकेशन हो, जो भी इंटरव्यू ले रहा हो उसका कम्युनिकेशन, उसका और आपका कनेक्ट बहुत अच्छे से बना रहा है। बिकॉज क्या होता है कि यहाँ पे आपको समझो कि अलग-अलग टीम के साथ रखा जाता है, अलग-अलग कंपनी के लिए आप एज अ एफ एस पी काम करते हो, तो उस वक्त क्या होता है आपका कम्युनिकेशन काफ़ी हेल्प करता है, ताकि आप इजीली अपना मैसेज उनको कन्वे कर सको और उनकी बात भी इजीली समझ सको। एंड इंग्लिश, हाँ इंग्लिश मस्ट होता है IT के इंटरव्यूज़ में, बट सेवेंटी परसेंट या सिक्सटी परसेंट इंटरव्यू, मतलब सेवेंटी या सिक्सटी परसेंट आपकी इंग्लिश आपको मतलब आप कन्वे कर सके और समझ सके ना, तो इतना इनफ होता है, ठीक है। English is just needed to communicate to the other person, ऐसा नहीं है कि वो मैंडेटरी चाहिए ही चाहिए, बट हाँ वाइल द इंटरव्यूज और in the industry it's needed, okay, but it's like not कि इंग्लिश मस्ट होनी चाहिए, एकदम फ्लुएंट होनी चाहिए, ऐसा नहीं है। More than fifty percent it's good, ठीक है। तो ये मैंने कुछ पॉइंट्स कवर किए हैं, आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। तब तक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।